सात से नीचे जाएंगे अम्लीयता का मान बढ़ता, सात से ऊपर जाएंगे क्षारीयता का मान बढ़ता, सात पर रहेगा तो उदासीन रहेगा। अगर H प्लस का मान बढ़ता यानी अम्लीयता का मान बढ़ता, OH माइनस का मान बढ़ता यानी क्षारीयता का मान बढ़ता। जैसे जैसे हम लोग सात से नीचे जाएंगे अम्लीयता का मान बढ़ता, जैसे जैसे सात से ऊपर जाएंगे क्षारीयता का मान बढ़ता। अगर आपसे पूछेगा अम्ल स्वाद में कैसा होता है तो खट्टा होता। अम्ल जो लाल को, लाल को नहीं ब्लू को लाल में बदलता है यानी ब्लू टू रेड, और जो बेस रहता है यानी क्षार रेड टू ब्लू यानी लाल को ब्लू में बदलता है। और इस स्वाद में कैसा होता है, कड़वा होता है। अगर पूछेगा धातु के ऑक्साइड क्षारीय, अधातु के ऑक्साइड अम्लीय, अधातु अम्लीय, अधातु अम्लीय और धातु का ऑक्साइड क्षारीय। उभयधर्मी ऑक्साइड, उभयधर्मी ऑक्साइड कौन कौन सा है? Al two O three, P B O two, Z N O H two O two, L two O three, P B O two, Z N O H two O two उभयधर्मी ऑक्साइड है।
हेलो फ्रेंड, मैं नीतीश कुमार आप सभी का स्वागत करते हैं Study link में। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, dhatu aur adhatu आपका कंप्लीट चैप्टर एंड हो गया और उससे रिलेटेड जितना भी इम्पोर्टेंट प्रश्न था सभी आपको करा दिया गया। और जो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाने वाले हैं, ये आज आपका सिर्फ ऐसे ही आपको कुछ प्रश्न बता रहे हैं और इसमें आपको बताएंगे हम नेक्स्ट वीडियो में आपको क्या पढ़ाने वाले हैं। तो आपको मालूम है केमिस्ट्री का 20% यानी 20% इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पे आधारित है। तो आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को आप अगर जान लीजिएगा यानी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को, तो आपको 20% यानी आपसे 20% जो केमिस्ट्री वो आपका कवर हो जाएगा। तो इसके बारे में आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाने वाले हैं। ये आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, तो इसमें आपको ये मालूम चलेगा कि आपका जो तत्व, जैसे हम आपसे पूछ देगा एल्युमिनियम किस वर्ग का है, किस आवर्त का है, ये आपका आपसे बन जाएगा। या पूछेगा किस ब्लॉक का है, या इलेक्ट्रॉन, या पूछेगा इलेक्ट्रॉन की संख्या कितना होता है, संयोजकता कितना होता है, कोर इलेक्ट्रॉन की संख्या कितना होता है, कोर इलेक्ट्रॉन क्या होता है, संयोजकता क्या होता है, ये सभी आपसे बन जाएगा। तो एक तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास 282 तत्व का नाम क्या है, तो इस तरह से जब भी प्रश्न पूछेगा आपसे, मतलब जो भी प्रश्न ऐसा पूछेगा आपसे सारा बन जाएगा। तो इसका जो थ्योरी है कल आएगा, यानी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, तो आप कल जरूर वीडियो को देखिएगा। तो आइए आज हम आपको कुछ प्रश्न करा देते हैं। एक तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास 282 है, तो तत्व का नाम है यानी सभी को जोड़ देना, तो आप सभी को जोड़िएगा तो 12 आएगा। तो आप देखिएगा कि जो 12 होता है परमाणु संख्या किसका होता है, तो मैग्नीशियम का ऑप्शन नंबर सी। और ये आपको धातु में भी हम कुछ बताए थे ऐसा करके। यदि एक तत्व का परमाणु परमाणु क्रमांक 8 है तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, तो यानी 2 में टूटेगा और 6 में टूटेगा, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आपको कल समझ में आ जाएगा। अगर आपको समझ में नहीं आता तो आज अगर आप कंफ्यूज करते हैं तो आप इसको टेंशन नहीं लीजिए, आपका सारा कल आपसे क्लियर हो जाएगा, मतलब आपको जो भी कंफ्यूजन होगा सारा आपसे क्लियर कर देंगे आपको।
अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा किसी धातु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास नहीं है? तो आपको बताया था कि धातु के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहने का मतलब है धातु के अंतिम कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होता है, वन होता है, टू होता है और थ्री होता है। तो अब देखिए किसका किसका में वन टू और थ्री है, तो पहला में भी है, दूसरा में भी है, ऑप्शन नंबर बी में भी है और सी में भी है, यानी डी में सिक्स है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, अधातु का है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, हीलियम को हीलियम को छोड़कर सभी नोबेल गैसों में सबसे बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? तो आपको मालूम है कि जो भी निष्क्रिय गैस है या नोबेल गैस है, सभी के बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, आठ। ये आपको हम जब भी करा रहे थे, जितना भी आपको प्रश्न कराए पीछे, जो भी तीन चार पार्ट में या थ्योरी पार्ट में, आप अगर शुरू से देखिएगा तो ये सब सारा आपसे प्रश्न अभी कवर हो जाएगा। लेकिन हम आपको कल बताएंगे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यानी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो और भी अच्छे से क्लियर आपका हो जाएगा। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला है, सर्वाधिक स्थिर या अक्रिय परमाणुओं के बाह्य कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? तो इसके बारे में आप जब बताएंगे सर्वाधिक स्थिर, तो जब आप पढ़ लीजिएगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। अभी आप याद रखिए कि एट होता है ऑप्शन नंबर डी। किसी तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास टू एट फाइव है, उस तत्व का नाम क्या है, यानी सभी को जोड़ देना है तो जोड़िएगा तो है पंद्रह। तो अब देख लीजिए परमाणु संख्या पंद्रह किसका है, तो ऑप्शन नंबर ए का, यानी फास्फोरस का। अगला है, इलेक्ट्रॉनों की वह अधिकतम संख्या जो बाह्यतम कक्षा में रह सकते हैं वह है, तो ये अधिकतम कितना होता है इलेक्ट्रॉनों की संख्या बाह्यतम कक्षा में, एट, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ये सब सारा आपको कल बताया जाएगा, मतलब बिल्कुल आपको कॉन्सेप्ट से बताया जाएगा, आपको कुछ भी रटना नहीं है। आपसे कोर इलेक्ट्रॉन पूछेगा, संयोजकता पूछेगा, संयोजी इलेक्ट्रॉन पूछेगा, सारा बना लीजिएगा। या किस ब्लॉक में तत्व है कौन सा, या पूछे किस वर्ग का है, सभी आपसे बनेगा। निम्नलिखित में से किस तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास टू एट थ्री है, तो यानी सभी के जोड़िएगा तो आएगा तेरह, तो परमाणु संख्या किसका तेरह, एल्युमिनियम का, ऑप्शन नंबर बी। अगला डॉट डॉट तत्व में बाहरी सेल में आठ इलेक्ट्रॉनों के साथ तीन कक्षाएं होती है। तो बाहरी सेल में जब भी आठ पूछा, इसका कहने का मतलब क्या हो जाएगा, तो बाहरी कक्षा में जब भी आठ पूछा और तीन सेल है तो कक्षा आपको बताना पड़ेगा अच्छे तरह से कि कक्षा क्या होता है, के एल एम एन, ये सब क्या है, कक्षा की संख्या। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी आर्गन। तो हम इसको फिर से जब थ्योरी कराएंगे कल आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यानी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो फिर से आपको इस प्रश्न को कराएंगे और उसमें समझाएंगे। अधातुओं में आमतौर पर सबसे बाहरी कक्षा डॉट डॉट में इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो धातु आपको बहुत ही अच्छे तरह से क्लियर करा देगा, धातु धातु उपधातु। तो धातु में बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन की संख्या होता है, वन टू थ्री, और धातु में फाइव सिक्स सेवन, कभी कभी एट को भी ले लेता है। तो लिख रहा अधातु में, तो धातु में क्या होगा फाइव सिक्स सेवन या एट, मतलब कभी कभी एट को भी ऐड कर लेता है। इससे एट जो होता है नोबेल गैस में होता है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित तत्वों में से किसमें कुल तीन कोश और बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो यानी आर्गन है, तुरंत इस प्रश्न को बताएं। अगला है, एक ऑक्सीजन परमाणु में कितने संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो सिक्स, ऑक्सीजन का परमाणु संख्या होता है एट, तो आप तोड़िएगा टू और सिक्स में तो ऑप्शन हो जाएगा सिक्स। तो संयोजी इलेक्ट्रॉन क्या होता है ये आपको जानना पड़ेगा, तो कल हम लोग जानेंगे इसके बारे में। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास टू सिक्स वाले तत्व की पहचान है, तो ये क्या है? तो टू सिक्स को जोड़िएगा तो आएगा एट, तो एट किसका है? परमाणु संख्या ऑक्सीजन का, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, इनमें से कौन सा धातु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है? तो धातु का जब भी होगा जब उसके बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या वन, टू और थ्री होना चाहिए, तो किसमें है? ऑप्शन नंबर ए में राइट हो जाएगा। तो आई होप कि आपको सारा समझ में आ गया होगा। तो आप जुड़िए हमारे साथ कल के वीडियो में, जिसमें हम आपको बताएंगे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यानी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। बहुत ही अच्छे तरह से आपको बताया जाएगा कि ब्लॉक क्या होता है, वर्ग आवर्त क्या होता है, वर्ग क्या होता है, हम लोग किस तरह से निकालेंगे संयोजी इलेक्ट्रॉन, संयोजकता, कोर इलेक्ट्रॉन, ये सब सभी आपको कल बताया जाएगा। और आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, जहां से आपको लिंक मिलेगा टेलीग्राम चैनल का, वहां आप ज्वाइन हो जाइएगा। तो आई होप कि आपको सारा समझ में आ गया होगा। अगर आप मैथ पढ़ना चाहते हैं हिंदी या इंग्लिश मीडियम में, तो आप सर्च करिए study number one online class, आप वहां से जाकर बिल्कुल मैथ, मैथ पढ़ सकते हैं फ्री में। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।